उत्तर प्रदेश ग्राम सचिवालय भर्ती में पंचायत सहायक का जो ऑफिशियल शासनादेश है वो जारी हो चुका है। इसके बारे में मैं आपको सारी जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है। और आपको एक बात और बता देता हूँ कि हमने इससे पहले एक शासनादेश जो है फर्जी वायरल हो रहा था, उस पर वीडियो बनाई थी, ठीक है। आखिर वो शासनादेश फर्जी ही निकला। ये जो नया शासनादेश आया है ऑफिशियल, इससे उस शासनादेश की डेट एक भी डेट मैच नहीं करती है। आप उसका मिलान कर सकते हैं, एक भी डेट उससे मैच नहीं कर रही है, इसलिए वो फर्जी पाया गया। और जिन्होंने फर्जी बनाया था उसमें मतलब कुछ बातें लीक हो चुकी थी कि इस पद का जो चयन है, ग्राम पंचायत जो सहायक बनेगा उसका जो चयन होगा वह ग्राम पंचायत समिति द्वारा किया जाएगा, ठीक है। तो ये बातें कुछ इनको एक दो बातें पता चल गई थी, लेकिन जो शासनादेश था लगभग नब्बे परसेंट बातें इसमें सारी फर्जी पाई गई, ठीक है। तो हमने कहा था कि हम आपको सच्चाई दिखाएंगे, सच बताते हैं और सच ही आगे बताएंगे, ठीक है। आप दोनों शासनादेश को मैच कर लेना। मैं इस शासनादेश को जो ऑफिशियल है अभी टेलीग्राम में डाल रहा हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाइए और इसकी सारी डिटेल पढ़ लीजिए। उसके बाद जो पुराना शासनादेश है उसको भी आप पढ़ के मैच कर सकते हैं, आपको सच्चाई का पता चल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अब बताते हैं ये इसमें क्या-क्या प्रक्रिया होने वाली है, फिर इसकी योग्यता के बारे में बात करेंगे, कहाँ फार्म मिलेगा, कैसे अप्लाई करना है, टोटल डिटेल आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं नंबर एक पर। नंबर एक पर सबसे पहले ग्राम पंचायत द्वारा जो पंचायत सहायक की जो सूचना है वह ग्राम पंचायत के सूचना पट पर दी जाएगी, ठीक है, और गांव में मुनादी कराई जाएगी। उसकी डेट रहेगी तीस तीस सात दो हज़ार इक्कीस। ये थोड़ा डस्टर ये नीचे लिख देता हूँ, तीस सात दो हज़ार इक्कीस से एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक, ये पहले नंबर पर तीस सात दो हज़ार इक्कीस से एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक इसमें जो है ग्राम पंचायत के द्वारा मुनादी कराई जाएगी कि ग्राम पंचायत जो सहायक है उसका जो है उसकी वैकेंसी आ गई है, ठीक है, ये होगा। उसके बाद दूसरे नंबर पर बात करते हैं आवेदन पत्र जमा करने की अवधि, ठीक है।
इसकी अवधि होने वाली है दो आठ दो हज़ार इक्कीस से सत्रह आठ दो हज़ार इक्कीस तक। दो आठ दो हज़ार इक्कीस से सत्रह आठ दो हज़ार इक्कीस तक जो है आवेदन पत्र जमा करने की अवधि है। ये आवेदन पत्र कहाँ जमा होंगे? तीन जगह पर आप इन आवेदन पत्रों को जमा कर सकते हैं। तीन में से एक जगह कहीं पर भी, ग्राम पंचायत, खंड विकास अधिकारी यानी कि ब्लॉक में, और तीसरा जिला पंचायत राज जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय में, जिसको डीपीआरओ भी कहते हैं, डीपीआरओ, ठीक है, जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय। इन तीनों जगह में से आप तीनों कार्यालय में से किसी भी कार्यालय पर उस फॉर्म को जमा कर सकते हैं। और जमा करने के बाद आपने उसकी रसीद ले लेनी है, उसकी पावती रसीद मिल जाएगी कि जो फॉर्म जमा हो गया है इसकी पावती रसीद, उसको बोलते हैं रसीद, वो आप ले लेना। ये आपके पास प्रूफ हो जाएगा कि हाँ हमने फॉर्म जमा कर दिया है, ठीक है। नंबर तीन पर आते हैं। नंबर तीन में जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय व विकास खंड कार्यालय द्वारा आवेदन पत्र को ग्राम पंचायत को उपलब्ध कराना। ये डेट है अट्ठारह आठ दो हज़ार इक्कीस से तेईस आठ दो हज़ार इक्कीस तक, ठीक है। जो फार्म ब्लॉक में जमा करेंगे और जिले स्तर पर जमा करेंगे डीपीआरओ कार्यालय में, फार्म सभी फार्म जांच होने के बाद में जो है ग्राम पंचायत को उपलब्ध करा दिए जाएंगे। ग्राम पंचायत जो है कि जो प्रशासनिक समिति है उसको उपलब्ध करा दिए जाएंगे, यानी कि गांव में भेज दिए जाएंगे। उसके बाद नंबर चार पे ग्राम पंचायतों में प्राप्त आवेदन पत्रों की मेरिट लिस्ट तैयार करना, जिला पंचायत राज अधिकारी को उपलब्ध कराना। ये डेट है चौबीस आठ दो हज़ार इक्कीस से इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस तक। कहने का मतलब जो आवेदन पत्र ग्राम पंचायतों में जाएंगे उनमें जो ग्राम पंचायत की प्रशासनिक प्रशासनिक समिति है वो जो सबसे ज़्यादा नंबर है उसका एक वरीयता क्रम लगाएगी। कहने का मतलब जिसके हाई स्कूल इंटर में सर्वाधिक नंबर होंगे पहले नंबर पर फॉर्म लगाया जाएगा, और जो दूसरे नंबर पर होंगे जिसके दूसरे नंबर पर, उसके बाद फिर तीसरे, इस प्रकार से सीरियल वाइज उन फार्मों को लगाया जाएगा ग्राम पंचायत की प्रशासनिक समिति के द्वारा, ठीक है। उसके बाद उन फार्म को जिला पंचायत राज अधिकारी को उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है, इसी डेट में। उसके बाद नंबर पाँच पर जिलाधिकारी के अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा परीक्षण एवं संस्तुति संस्तुति हो जाएगी। एक नौ दो हज़ार इक्कीस से सात नौ दो हज़ार इक्कीस तक। ठीक है, ये जो है जो जिलाधिकारी की अध्यक्षता में जो समिति गठित है वह फार्मों का परीक्षण करेगी, सही है या क्या गलत है इसमें, और संस्तुति भी कर देगी, यानी कि हाँ ये योग्य उम्मीदवार पाए गए हैं। ठीक है, जिसका चयन होना है उसकी संस्तुति हो जाएगी, जिसके ज़्यादा नंबर है। नंबर छः, ग्राम पंचायत द्वारा नियुक्ति पत्र निर्गत किया जाना, यानी कि नियुक्ति दे दी जाएगी। किस डेट में? आठ नौ दो हज़ार आठ नौ दो हज़ार इक्कीस से दस नौ दो हज़ार इक्कीस तक, यानी कि आठ नौ दस, तीन दिन, आठ सितंबर, नौ और दस सितंबर, तीन दिन में जो है नियुक्ति पत्र दे दिए जाएंगे, जिसका चयन हो जाएगा, जिसके सर्वाधिक नंबर होंगे। ठीक है, इस प्रकार से ये स्टार्ट होने वाला है तीस जुलाई से, ठीक है, और समाप्त हो जाएगा दस सितंबर तक। तो ये इसकी डेट है। अब बात करते हैं अन्य जानकारी की। अब इसकी जो अब बात करेंगे इसकी योग्यता, क्या वेतन रहने वाला है, ये टोटल डिटेल आपको देने वाला हूँ। एक इसमें बात एक ये है, बताता हूँ आपको, जनसेवा केंद्र की स्थापना की जाएगी, उसके लिए जगह उपलब्ध कराई जाएगी। ठीक है, दूसरी है इसमें बीसी सखी के लिए, यानी कि बीसी सखी के लिए जगह उपलब्ध कराई जाएगी। ये दो बातें इसमें सम्मिलित की गई है शासन आदेश में। इसके बाद जो फार्म होगा, ठीक है, वो फार्म के साथ जो प्रमाण पत्र लगेंगे, शख्स की योग्यता जैसे हाई स्कूल इंटर वगैरह, ठीक है, आयु प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, इस प्रकार के डॉक्यूमेंट उसके साथ संलग्न करने होंगे। और मेरिट सूची के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है। उसके बाद यह एक अनुबंध पत्र पर साइन किए जाएंगे जिसका सिलेक्शन हो जाता है, और एक वर्ष के लिए अनुबंध होगा, इस पोस्ट का जो अनुबंध होगा एक साल के लिए होगा। उसके बाद अगर उसका कार्य अच्छा रहता है तो उसका अनुबंध दूसरे साल के लिए बढ़ाया जाएगा, फिर तीसरे साल के लिए, अधिकतम दो साल के लिए ग्राम पंचायत जो है बढ़ा सकती है। ठीक है, पहले एक साल तक रहेगा, अगर उसका कार्य अच्छा नहीं रहता है तो उसको हटाया जा सकता है एक साल के बाद में। ठीक है, और जिसका कार्य अच्छा रहेगा उसका जो संविदा पीरियड है वो बढ़ाया जाएगा।
निवासी जो जिस ग्राम पंचायत का है उसी ग्राम पंचायत में आवेदन करना होगा, दूसरी ग्राम पंचायत में आवेदन नहीं कर पाएंगे। उसके बाद हाँ, आयु कितनी होनी चाहिए, आयु की बात करें, एक जुलाई एक जुलाई को 18 वर्ष से 40 वर्ष के बीच में आयु होनी चाहिए। 18 वर्ष से 40 वर्ष के बीच में आयु होनी चाहिए। और जो एससी कैंडिडेट है, अनुसूचित जिनको कहते हैं, उनके लिए उम्र में पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी। वह 45 वर्ष तक इस फॉर्म को भर सकते हैं। आरक्षण कैसे होगा, इस फॉर्म को कौन भर सकता है, कौन नहीं भर सकता है। देखिए, इसमें जो सरकार ने प्रावधान किया है, उत्तर प्रदेश में जितनी भी ग्राम पंचायतें हैं, ठीक है, जहां ग्राम प्रधान का आरक्षण तय हुआ था, कहने का मतलब जिस कैटेगरी का ग्राम प्रधान होगा उस कैटेगरी का ही कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकता है। सपोज करिए अगर आपके ग्राम पंचायत में एससी प्रधान है तो एससी के कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। अगर आपके गांव में ओबीसी का प्रधान है तो ओबीसी कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। अगर जनरल का है तो कोई भी आवेदन कर सकता है। तो इस प्रकार से ग्राम प्रधान के हिसाब से आरक्षण रखा गया है। जो जिस कैटेगरी का प्रधान होगा उस कैटेगरी का ही व्यक्ति चयनित किया जाएगा, वो ही फॉर्म भरने के योग्य होगा। बात करते हैं मानदेय की। ये छः हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाएगा, ठीक है, छः हज़ार रुपये पर मंथ इसका मानदेय होगा। और ये मान मानदेय जो है ग्राम पंचायत द्वारा दिया जाएगा। और इसमें जो है साफ सफाई की बात आती है कि उस कार्यालय की साफ सफाई कौन करेगा, जो गांव का सफाई कर्मी होगा, यह जिम्मेदारी उसकी होगी। ये वह ग्राम सचिवालय में साफ सफाई करेगा और उसकी हाजिरी भी ग्राम सचिवालय में जो है ग्राम सचिवालय में के कंप्यूटर में दर्ज की जाएगी, ठीक है। प्रशिक्षण, अब बात करते हैं प्रशिक्षण ट्रेनिंग की, यानी कि चयन के दो माह के अंदर, ठीक है, जैसे चयन हो जाता है उसके दो माह के अंदर ट्रेनिंग करा दी जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार की ये जानकारी थी।
ठीक है, ये टोटल हमने लगभग इम्पोर्टेंट लगभग जो मेन मेन जानकारी है वो आपको बता दी है। और इसका फार्म जो है हम जो पीडीएफ डाल रहे हैं उसमें इसका फार्म भी मिल जाएगा, आप इंटरनेट से वो फार्म निकलवा सकते हैं। ठीक है, और उस फार्म को निकलवाने के बाद में एक दो पेज का, शायद एक पेज का है फार्म, वो वो निकलवा करके उसके पीछे डॉक्यूमेंट लगा करके फ़ोटो चिपका करके अच्छे प्रकार से उसको या तो ग्राम पंचायत में जमा करिए या ब्लॉक में जमा करिए या जिला स्तर पर डीपीआरओ कार्यालय में जमा कर दीजिए और वहाँ से अपनी रसीद ले लेना कि हमने जमा कर दी है, पावती रसीद जिसको कहते हैं। ठीक है, तो ये जानकारी थी। और योग्यता की बात करें, इसमें योग्यता ऐसा बताया गया है कि इसमें हाई स्कूल और इंटर की जैसे नंबर जोड़े जाएंगे। ठीक है, तो उसमें स्पेशल योग्यता नहीं बताया गया है कि ये बताया गया है हाई स्कूल और इंटर के अंकों की मेरिट बनाई जाएगी। ठीक है, तो सीधी सी बात है, इंटर योग्यता है। तो ये जानकारी थी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और शेयर भी कर देना, ताकि लोगों को जो है जानकारी हो सके कि ग्राम पंचायत सचिवालय में अट्ठावन हज़ार एक सौ नवासी पोस्ट का विज्ञापन जारी किया जा चुका है और वे भी अपना फार्म भर लेंगे। ठीक है, और जल्दी से अपना जो है डॉक्यूमेंट जो बनवाया हुआ है अपना डॉक्यूमेंट तैयार कर लीजिए और इस फार्म को भर दीजिए। अगर कोई आपको समस्या आ रही है तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई करने का पूरा प्रयास करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।